नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। यहां पर आपके लिए पॉलिटी के क्वेश्चन लेकर आए हैं, पॉलिटी के mcq बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, इनको लगाइए, ये आपके आने वाले एग्जाम में मिल सकते हैं आपको। बहुत बार रिपीट हुए हैं, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, ज़रूर एक एक क्वेश्चन रट लीजिएगा। पॉलिटी कई लोगों को टफ लगती है, लेकिन हमारा उद्देश्य है कि आपको पॉलिटी अच्छे से करा दें। चलिए तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। पहला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान की रचना में निम्नोक्त में से किसने सर्वाधिक गंभीर प्रभाव छोड़ा है? तो भारतीय संविधान की बात हो रही है और सर्वाधिक गंभीर प्रभाव संविधान में छोड़ा गया है आपका भारत सरकार अधिनियम 1935 के थ्रू। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। जुलाई 1946 में स्थापित संविधान सभा के सदस्यों में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो संविधान सभा के सदस्यों में महात्मा गांधी जी नहीं थे। Option number C Mahatma Gandhi ji यहाँ पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो संविधान सभा गठित करने का आधार ये आपका कैबिनेट मिशन प्लान 1946 था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है, कैबिनेट मिशन प्लान 1946। स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला अध्यक्ष इनमें से कौन था? तो स्वतंत्र भारत की लोकसभा के सबसे पहले अध्यक्ष थे जीवी Mavalankar ji. Option number D यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार इनमें से कौन था? तो जो संविधान सभा बनी थी उसका संवैधानिक सलाहकार जो थे वो थे आपके sir B N Rao ji. Option number C यहाँ पर बी एन राव जी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान अपनाया गया था कब? तो भारतीय संविधान यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत का पहला उप प्रधानमंत्री इनमें से कौन था? तो भारत का पहला उप प्रधानमंत्री यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है सरदार वल्लभ भाई पटेल। निम्नलिखित में से भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? तो यहाँ पर भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष राइट आंसर हो जाएगा doctor Rajendra Prasad ji. Option number A right answer है। भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था, तो राइट आंसर हो जाएगा ये किया गया था आपका संविधान सभा के द्वारा। इन्होंने ही, संविधान सभा ने ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को पहले राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया था। हमारा राष्ट्रगान पहली बार कब और कहां पर गाया गया था? तो हमारा राष्ट्रगान जो था ये सबसे पहली बार गाया गया था 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता में। ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। स्वतंत्र भारत में निम्नलिखित में से कौन सी महिला किसी राज्य की पहली राज्यपाल थी? तो स्वतंत्र भारत में राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए आपका पहली राज्यपाल option number A Shrimati Sarojini Naidu. Option number A यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान इनमें से किस दिन लागू हुआ था? तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? भारतीय संविधान जो था ये लागू हुआ था आपका 26 जनवरी 1950 को। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। भारत में दल रहित लोकतंत्र का प्रस्ताव किसने रखा था? तो दल रहित लोकतंत्र का प्रस्ताव रखा गया था जयप्रकाश नारायण जी द्वारा। Option number A JP Narayan right answer है।
डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा किसे कहा है? तो इन्होंने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर है। भारत की संविधान सभा ने किस वर्ष कामकाज प्रारंभ किया था? तो संविधान सभा ने 1946 से ही कामकाज प्रारंभ कर दिया गया था। संविधान बनाने की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई थी 1946 से ही। संसद के केंद्रीय केंद्रीय कक्ष में संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो संसद के केंद्रीय कक्ष में संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है। भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी थे। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, प्रारूप समिति के या प्रारूपण समिति के अध्यक्ष। एकात्मक सरकार में समस्त ताकत किसके पास होती है? तो एकात्मक सरकार में समस्त ताकत केंद्रीय सरकार के पास होती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है, केंद्रीय सरकार। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे आपके doctor B R Ambedkar. Option number A यहाँ पर राइट आंसर है। भारत में किस प्रकार का लोकतंत्र है? तो भारत में प्रतिनिधियों का लोकतंत्र है। ऑप्शन नंबर सी, हमारे द्वारा चुने गए नेता या प्रतिनिधि ये चलाते हैं तंत्र को। निम्नलिखित में से कौन सा देश आधुनिक लोकतंत्र की स्थापना करने वाला पहला देश था? तो आधुनिक लोकतंत्र की स्थापना सबसे पहले की थी अमेरिका ने। Option number C, America right answer हो जाएगा। <clears throat> संविधान के उद्घाटन के लिए 26 जनवरी को चुना गया था, ऐसा क्यों? तो संविधान के उद्घाटन के लिए 26 जनवरी को चुना गया था क्योंकि कांग्रेस ने इसे 1930 में स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया था। ऑप्शन नंबर सी 1930 में स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया गया था कांग्रेस के द्वारा। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? तो भारतीय संविधान के निर्माता कहा जाता है बी आर अंबेडकर जी को। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान को अस्तित्व में, भारतीय संविधान कब अस्तित्व में आया था? तो भारतीय संविधान ये आया था आपका 26 जनवरी 1950 को अस्तित्व में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। भारत के गणतंत्रीय दल की स्थापना किसने की थी? तो गणतंत्रीय दल की जो स्थापना की गई थी ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा की गई थी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर है। संविधान की मसौदा समिति के समक्ष प्रस्तावना किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो मसौदा समिति के समक्ष प्रस्तावना प्रस्तुत की थी। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। संविधान सभा में यह किसने कहा था कि सरकारी नीति के निदेशक सिद्धांत किसी बैंक में दे उस चेक की तरह है जिसका भुगतान बैंक अपनी सुविधा अनुसार कर सकता है। तो ये जो वाक्य कहे गए थे ये के टी शाह ने कहा था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर के टी शाह प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में कैबिनेट मिशन के लिए कैबिनेट मिशन किस लिए भेजा गया था? तो भारत में जो कैबिनेट मिशन भेजा गया था, यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? राइट आंसर है आपका शक्ति के अंतरण के लिए एक संवैधानिक व्यवस्था निश्चित करने के लिए। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी? तो भारत की जो संविधान सभा थी ये बनाई गई थी आपकी कैबिनेट मिशन के कहने पर। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है, कैबिनेट मिशन। भारत के संविधान का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो भारतीय संविधान का गठन किया गया था विधानसभा द्वारा। ऑप्शन नंबर बी विधानसभा प्रश्न के लिए राइट आंसर है। संविधान सभा ने राष्ट्रगान कब अपनाया था? तो संविधान सभा ने 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान अपनाया था। ऑप्शन नंबर सी 24 जनवरी 1950 राइट आंसर है। प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन कब किया गया था? तो सबसे पहली केंद्रीय विधानसभा का गठन 1920 में किया गया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है। जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियमन किया गया था उसके सदस्य कौन थे? तो उसके जो सदस्य थे वो थे विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित। ऑप्शन नंबर बी विभिन्न प्रांतों से जो विधानसभाएं हुई थी उसके द्वारा निर्वाचित सदस्य थे। राजनीतिक स्वतंत्रता का अर्थ क्या है? तो राजनीतिक स्वतंत्रता इसका जो अर्थ है वो है आपका लोगों की मुक्त राजनीतिक गतिविधियां। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, लोगों की मुक्त राजनीतिक गतिविधियां। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं थे? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं प्रारूपण समिति में आपके राजेंद्र प्रसाद जी नहीं थे, बाकी तीनों थे। राजेंद्र प्रसाद जी प्रारूपण समिति में नहीं थे। निम्नलिखित में से किस अधिनियम में भारत के शासन का क्षेत्रीय विभाजन किया गया था? तो भारत के शासन का क्षेत्रीय विभाजन भारत सरकार अधिनियम अठारह के द्वारा किया गया था। निम्नलिखित में से किसने पहले 1935 में संविधान सभा का सुझाव प्रस्तावित किया था? तो 1935 में संविधान सभा का प्रस्ताव एम एन रॉय जी ने प्रस्तावित किया था। ऑप्शन नंबर डी यहां पर M N Roy ji right answer है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा केंद्र में द्विशासन प्रणाली शुरू की गई थी? तो केंद्र में द्विशासन प्रणाली जो शुरू की गई थी वो शुरू की गई थी आपकी 1935 अधिनियम के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी 1935 भारत सरकार अधिनियम 1935 राइट आंसर है। भारतीय संविधान का प्राधिकार स्रोत कौन है? तो भारतीय संविधान का प्रा, प्रा, जो है प्राधिकार स्रोत जो है ये भारत के लोग हैं। ऑप्शन नंबर सी भारत के लोग राइट आंसर है। बंधुत्व का अर्थ क्या होता है? तो बंधुत्व का जो अर्थ होता है वो होता है भाईचारे की भावना। ऑप्शन नंबर ए भाईचारे की भावना प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत के संविधान का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो भारत के संविधान का गठन विधानसभा के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर बी विधानसभा प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से संविधान मसौदे समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान मसौदा समिति के जो अध्यक्ष थे वो थे doctor B R Ambedkar ji. Option number यहां पर सी राइट आंसर है। भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? ये क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि भारतीय संविधान में कितने भाग हैं। प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। प्रारूप समिति के अध्यक्ष इनमें से कौन थे? तो बी आर अंबेडकर जी प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। किस भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई? तो निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी, यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न, प्रश्न के लिए? तो यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है आपका भारत सरकार अधिनियम 1909, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है।
संविधान सभा का सदस्य कौन नहीं था? इनमें से कौन संविधान सभा में नहीं था? तो महात्मा गांधी जी संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। भारत की संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो भारत की संविधान सभा की सबसे पहली बैठक की अध्यक्षता डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। भारतीय संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं के बारे में बताया गया है? तो नगर पालिकाओं के बारे में बताया गया है, यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? भाग नौ ए में। ऑप्शन नंबर डी भाग नौ ए प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है? तो केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में आपका भाग आठ बताता है। ऑप्शन नंबर सी भाग आठ प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारतीय संविधान ने भारत को किस प्रकार वर्णित किया है? तो भारतीय संविधान में भारत को जो वर्णित किया गया है वो किया गया है एक राज्यों का संघ। ऑप्शन नंबर बी राज्यों का संघ प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत को एक गणराज्य मुख्य रूप से इसलिए माना जाता है क्योंकि राज्याध्यक्ष का चुनाव होता है भारत में, इसलिए भारत को गणराज्य कहा जाता है, गणराज्य माना जाता है। दुनिया के निम्नलिखित में से किस देश से भारतीय संविधान में राजनीति के निदेशक सिद्धांत की संकल्पना को अंगीकार किया गया है? तो यहाँ पर आपसे पूछा गया राजनीति के निदेशक सिद्धांत, राइट आंसर हो जाएगा ये किया गया है आपके आयरलैंड से। ऑप्शन नंबर ए आयरलैंड प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष मतलब सेकुलर शब्द निम्नलिखित में से कब जोड़ा गया था? तो जो सेकुलर शब्द है ये जोड़ा गया था आपका बयालीसवें संविधान संशोधन में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं किया गया है? तो प्रस्तावना के अंदर जो है आपका वयस्क मताधिकार का उल्लेख नहीं किया गया है। बाकी न्याय, भ्रातृत्व और स्थिति की समानता यहाँ पर राइट आंसर है। भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत क्या है? तो भारत के अंदर राजनीतिक शक्ति का स्रोत हम लोग अर्थात जनता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। हमारे संविधान में मूल अधिकार कहाँ के संविधान द्वारा प्रेरित हैं? तो हमारे संविधान में जो मूल अधिकार लिए गए हैं संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान द्वारा प्रेरित हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए हमने संघीय व्यवस्था की योजना किस देश से ली है? तो संघीय व्यवस्था की जो योजना ली गई है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कनाडा से ली गई है। Option number C Canada right answer है प्रश्न के लिए। भारतीय संविधान भारत का वर्णन किस रूप में करता है? तो भारतीय संविधान द्वारा भारत का वर्णन किया जाता है राज्यों के संघ के रूप में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। संविधान, भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो ये प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके बताएंगे। बीच बीच में मैं आपसे ऐसी क्वेश्चन पूछते चलूंगा। आपसे मैंने इससे पहले पूछा था कि भारतीय संविधान में कितने भाग हैं, अब मैं पूछ रहा हूं भारतीय संविधान में कितने अनुसूचियां हैं। कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है? तो यहां पर ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा संघीय शब्द का यूज नहीं किया गया है। बाकी सर्वसत्ताधारी लोकतंत्रीय गणराज्य बिल्कुल है, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष, इन सब का यूज किया गया है आपके तीनों का, लेकिन संघीय शब्द का यूज नहीं किया गया है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी आपका गलत आंसर हो जाएगा।
भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएँ शामिल हैं? तो भारतीय संविधान की जो आठवीं अनुसूची है इसमें टोटल 22 भाषाएँ शामिल की गई हैं। Option number D, option number B 22 भाषाएँ राइट आंसर है। भारतीय संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? अनुच्छेद भी कमेंट करके बताइए। अनुसूची पूछी है मैंने आपसे, कुल कितने भाग हैं और कुल कितने अनुच्छेद, ये तीनों चीजें कमेंट करके बताइए। ये आपको जुबान पर रटे होना चाहिए, कितने अनुच्छेद हैं, कितनी अनुसूची हैं, कितने भाग हैं। अगला क्वेश्चन, संविधान की प्रस्तावना में भारत को क्या कहा गया है? तो संविधान की जो प्रस्तावना दी गई है उसमें भारत को कहा गया है सर्वसत्ताधारी, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। भारतीय संविधान की संघ सूची में विषयों की संख्या कितनी है? तो यहां पर अपडेट कर लीजिए, यहां पर 97 लिखा है, नहीं टोटल अंठानवे विषय हो चुके हैं। अब कितने? टोटल अंठानवे विषय हैं भारतीय संविधान की संघ सूची में। याद रखिएगा ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। हमारे संविधान में राज्य के नीति निषेध तत्वों के सिद्धांत को कहां से लिया गया है? तो ये क्वेश्चन मैं कई बार करा चुका हूं, कई बार आया है, अलग अलग टाइप से पूछ रहे हैं। आयरलैंड यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हमारे संविधान की प्रस्तावना में कौन सा शब्द उल्लेखित नहीं है जो यहां पर ऑप्शन आपको दिए गए हैं? क्या उल्लेखित नहीं है? न्याय का उल्लेख है, भ्रातृत्व का भी है, प्रतिष्ठा की समानता का भी है, वयस्क मताधिकार का उल्लेख नहीं है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर गलत आंसर है। भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा कहां से अपनाई गई है? तो भारत में एकल नागरिकता ये लिया गया है इंग्लैंड से। ऑप्शन नंबर ए इंग्लैंड प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत का संविधान भारत को कैसे वर्णित करता है? तो भारत का जो संविधान है ये भारत को राज्य संघ के रूप में वर्णित करता है। ऑप्शन नंबर बी राज्य संघ प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारत का संविधान देश को इस रूप में वर्णित करता है। तो भारत का देखिए घुमा घुमा के पूछ रहे हैं, आपने यदि पढ़ा होगा तो पहला क्वेश्चन भी सेम ही था। राज्यों का संघ, राज्य संघ, ये सभी वर्ड याद रखना, ये सभी एक ही मीनिंग होता है और ऐसे ही हमारे संविधान में देश को वर्णित किया गया है। भारतीय संविधान ने सुदृढ़ केंद्र के साथ संघीय प्रणाली कहां से ली गई है? तो सुदृढ़ केंद्र के साथ संघीय प्रणाली ये ली गई है कनाडा से। Option number B Canada right answer है। भारत का संविधान अपना प्राधिकार किससे प्राप्त करता है? तो संविधान प्राधिकार प्राप्त करता है भारत की जनता से। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है, भारत की जनता। भारतीय संविधान में न्यायिक समीक्षा का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो न्यायिक समीक्षा का प्रावधान यूएसए से लिया गया है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। संविधान की उद्देशिका में समाजवादी और पंथ निरपेक्ष शब्द किसके द्वारा जोड़े गए थे? तो समाजवादी और पंथ निरपेक्ष बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़े गए थे। सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा किस देश की देन है? तो सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा इंग्लैंड की देन है। ऑप्शन नंबर ए इंग्लैंड प्रश्न के लिए राइट आंसर है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये लिया गया है, राइट आंसर हो जाएगा आपका आयरलैंड के संविधान से। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव की प्रणाली किस देश से ली गई है? तो हमारे यहाँ जो राष्ट्रपति चुना जाता है उसकी जो प्रणाली है ये ली गई है आपकी आयरलैंड से। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी आयरलैंड प्रश्न के लिए राइट आंसर है।
भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान से ली गई है? तो जो समवर्ती सूची ली गई है ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। ऑप्शन नंबर डी ऑस्ट्रेलिया प्रश्न के लिए राइट आंसर है। प्रस्तावना के अनुसार परम शक्ति किसके हाथों में होती है? तो प्रस्तावना के अनुसार परम शक्ति ये जनता के हाथों में है। ऑप्शन नंबर डी जनता प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत में सरकार की संघीय प्रणाली इसलिए है क्योंकि, तो भारत में सरकार की संघीय प्रणाली है क्योंकि लोकसभा में जो मंत्री परिसर है ये उत्तरदायी होती है। ऑप्शन नंबर डी लोकसभा में मंत्री परिसर ही उत्तरदायी होती है। निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? तो भारतीय संविधान की विशेषता सरकार का जो है अध्यक्षतात्मक रूप, ऑप्शन नंबर सी ये विशेषता नहीं है। बाकी सरकार का संसदीय रूप है हमारे यहाँ, न्यायपालिका की स्वतंत्रता है और संघीय सरकार है। भारत के संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहां पर हुआ है? तो हमारे संविधान में जो संघीय शब्द है इसका प्रयोग कहां पर हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा इसका संविधान में कहीं भी जिक्र नहीं है संघीय शब्द का। Option number C right answer हो जाएगा, संविधान में कहीं भी जिक्र नहीं है इसका। भारतीय संविधान के अनुच्छेद में यह घोषणा की गई है कि इंडिया अर्थात भारत क्या है? इंडिया अर्थात भारत, इंडिया भी बोला गया है संविधान में और भारत केवल दो नाम से बुलाया गया है संविधान में। तो इंडिया अर्थात भारत ये राज्यों का संघ है। ऑप्शन नंबर ए राज्यों का संघ राइट आंसर है। भारतीय संविधान कैसा है? तो भारतीय संविधान जो है ये आपका है अर्ध संघीय या संघीय व्रत। ऑप्शन नंबर बी अर्ध संघीय या संघीय व्रत राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा है? तो भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा अनुच्छेद 32 32 के द्वारा कहा गया है। सामाजिक न्याय का क्या अर्थ होता है? तो सामाजिक न्याय का अर्थ जो है ये जाति, नस्ल, रंग, लिंग आदि आदि आधारित सभी प्रकार के भेदभाव से दूर होना चाहिए, ये सामाजिक न्याय है। निम्नलिखित में से किसको धर्मनिरपेक्ष राज्य कहा जाएगा? तो धर्मनिरपेक्ष राज्य यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा धर्मों के बीच भेदभाव ना करने वाला राज्य। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहां देख सकते हैं? तो भारतीय लोकतंत्र के जो आदर्श हैं उनको हम प्रस्तावना में देख सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए प्रस्तावना राइट आंसर है। विधि का शासन की संकल्पना कहां की संवैधानिक प्रणाली की एक विशेष विशेषता है? तो विधि का शासन ये जो संकल्पना है ये है आपकी Britain. Option number A Britain प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत के संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? तो भारत के संविधान में भारत को वर्णित किया गया है राज्यों के संघ के रूप में। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट, राज्यों का संघ राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस निर्णय ने निर्णय में कहा गया है कि धर्मनिरपेक्षवाद और संघवाद भारतीय संविधान की मूल विशेषताएं हैं? तो धर्मनिरपेक्षवाद और संघवाद ये कहा गया था आपका एस आर बोम्बई मामले में कि हम जो है हमारा संविधान और हम भारत के लोग धर्मनिरपेक्षवाद और संघवाद में यकीन करते हैं, ये हमारे संविधान की मूल विशेषताएं हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे क्या पूछा गया है? आधारित लोकतंत्र किससे संबंधित होता है? आधारित लोकतंत्र, तो आधारित लोकतंत्र ये जो है आपका शक्तियों के हस्तांतरण से संबंधित है, शक्तियों के विकेंद्रीकरण से संबंधित है, पंचायती राज प्रणाली से संबंधित है। मतलब उपरोक्त सभी आधारित लोकतंत्र की बुनियादी आवश्यकताएँ हैं। एक तंत्र का अर्थ क्या है? तो जो एक तंत्र का मतलब होता है, ऑप्शन नंबर यहां पर मात्र एक व्यक्ति के द्वारा निरंकुश शासन, वही चलाएगा सभी के ऊपर शासन, जो कहेगा वो मानना पड़ेगा। सर्वजनीन मतलब सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार दर्शाता है कि भारत एक कैसा देश है। तो सार्वभौमिक मताधिकार ये दर्शाता है कि जो भारत है ये लोकतांत्रिक देश में आता है, ऑप्शन नंबर सी। लोकप्रिय प्रभुसत्ता क्या कहलाती है? तो लोकप्रिय प्रभुसत्ता जो है ये जनता का प्रभुत्व कहलाता है, ऑप्शन नंबर डी जनता का प्रभुत्व। संवैधानिक राजसी का अर्थ क्या होता है? तो संवैधानिक राजसी का अर्थ होता है आपका संविधान द्वारा प्राप्त शक्तियों के अनुसार राजा के द्वारा शक्तियों का प्रयोग करना। सरकार के संसदीय रूप का विचार कहां से लिया गया है? तो सरकार के संसदीय रूप का विचार ब्रिटेन से लिया गया है, ऑप्शन नंबर यहां पर भी ब्रिटेन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। किस तंत्र में कुछ लोग अधिक लोगों पर शासन करते हैं? तो उस तंत्र को कहा जाता है आपका अल्पतंत्र, जिसमें कुछ लोग रहते हैं और अधिक लोगों पर शासन करते हैं, अल्पतंत्र। उस देश का नाम बताए जिसमें संशोधन के लिए प्रक्रियाओं की संवैधानिक सुविधाओं को भारत से उधार लिया गया है। तो भारत से उधार लिया गया है, राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? इस प्रश्न के लिए सही आंसर है दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन नंबर सी। लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास के लिए कौन कारक आवश्यक है? तो लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास के लिए व्यक्तिगत अधिकारों के प्रति सम्मान, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। कौन से संविधान से राजनीति निषेध विषयक तत्व अपनाए गए हैं? तो ये अपनाए गए हैं आपके आयरिश संविधान से, ऑप्शन नंबर सी आयरिश संविधान राइट आंसर है। निम्न में से किस देश से भारतीय संविधान ने लिखित संविधान के रूप को प्राप्त किया है? तो लिखित संविधान का जो रूप प्राप्त हुआ है यूएसए से, यूएस से प्राप्त हुआ है, ऑप्शन नंबर ए यूएसए या यूएस राइट आंसर है। भारत में संविधान की उद्देशिका में धर्मनिरपेक्ष शब्द कौन से संविधान द्वारा जोड़ा गया था? तो यह जोड़ा गया था आपका बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। प्रस्तावना की कौन सी विशेषता में हमें विशेषता में कहा गया है कि किसी भी सहनागरिक के साथ गौण व्यवहार नहीं करना चाहिए? तो किसी भी सहनागरिक के साथ गौण व्यवहार नहीं करना चाहिए, भाईचारे के अंतर्गत आता है, ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा की संज्ञा दी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Doctor B R Ambedkar, option number B. भारतीय संविधान की उद्देशिका में बंधुता शब्द का तात्पर्य किससे है? तो जो बंधुता शब्द है इसका तात्पर्य भाईचारे से है, ऑप्शन नंबर डी यहां पर भाईचारा राइट आंसर हो जाएगा। भारत के संविधान के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव निम्नलिखित में से किसका माना जाता है? तो संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव है भारत सरकार अधिनियम 1935 का, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता नहीं है? तो भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता नहीं है क्या? अल्पतंत्र। भारत में अल्पतंत्र नहीं चलता।
इनमें से कौन भारत को एक सेक्युलर राज्य के रूप में वर्णित करता है? तो भारत एक सेकुलर राज्य है, यह वर्णित करता है प्रस्तावना। ऑप्शन नंबर है यहाँ पर बी राइट आंसर है। और ये रहा आज का आपका आखिरी क्वेश्चन। इस प्रश्न का आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय संविधान की उद्देशिका में नहीं लिखा है? ये रहे आपके शब्द। उद्देशिका में कौन सा, प्रस्तावना में इनमें से कौन सा शब्द नहीं है? उद्देशिका मतलब प्रस्तावना, कौन सा शब्द प्रस्तावना में नहीं है? कमेंट करके आपको बताना है। यदि आपको पॉलिटी पढ़नी है, पॉलिटी के और क्वेश्चन चाहिए तो पार्ट दो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, आपको आगे के भी क्वेश्चन मिल जाएंगे पॉलिटी के। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जरूर बताइएगा यदि आपको पॉलिटी आगे भी पढ़नी है। आपका दिन शुभ रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।